Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज मैं लेकर आई हूँ फिर से हमारी candle wax रीडिंग। और इस रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पर्सन अभी आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या थॉट चल रहे हैं उनके आपके बारे में, क्या वो सोच रहे हैं आपको लेकर, आप लोगों के बीच में जो भी चीज़ें हुई हैं उनके बारे में उनकी क्या सोच है, हम सभी जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले हमारा रिचुअल, हम चार्ज करेंगे पानी को, उसके बाद हम रीडिंग देखेंगे। और फ्रेंड्स, ये एक generalreading है, तो हो सकता है कि कुछ लोगों से कुछ बातें रेजोनेट ना करें। अगर कुछ चीज़ें आपसे रेजोनेट नहीं करती हैं तो उनको छोड़िए, आपसे जितना भी रेजोनेट करता है उतना रखिए और बाकी को जाने दीजिए। Thank you, thank you so much God, thank you so much angels, thank you so much universe. Please इस पानी को चार्ज करें, प्लीज़ इस पानी को चार्ज करें जिससे मुझे एक्यूरेट मैसेजेस मिलें हमारे सभी व्यूअर्स के लिए, उनके पर्सन अभी उनके बारे में क्या सोच रहे हैं। Please God, please angels, please universe मुझे गाइड करें। मेरे सभी असेंडेड मास्टर्स को थैंक यू, प्लीज़ मुझे गाइड करें प्रभु, thank you so much. I hope कि आपको प्रॉपर विजिबल हो रहा होगा ये। तो डियर फ्रेंड्स, आपके पर्सन अभी हर्मिट मोड में हैं। हर्मिट मोड में इसलिए हैं कि वो किसी बात से दुखी हैं अपनी लाइफ में। वो अभी आजकल किसी से बात नहीं कर रहे हैं, अपने आप को उन्होंने गार्ड करके रखा हुआ है सभी से, किसी से ज़्यादा बात नहीं करना, किसी से ज़्यादा बोलना नहीं, किसी से ज़्यादा आर्ग्यूमेंट नहीं करना। वो अपने आप में थोड़ा सा दुखी हैं और ये दुख उनको अपनी ही नाकामियों से मिला है। उनके जो भी फाइनेंशियल लॉसेज हैं उनकी वजह से उनके फ्रेंड्स में, उनकी फैमिली में थोड़ा सा उनके लिए सवालों के बहुत सारे कारण बन रहे हैं।
वो बैलेंस होने की बहुत कोशिश करते हैं फ्रेंड्स, लेकिन पता नहीं किस वजह से वो डिसबैलेंस होते हैं। और जब डिसबैलेंस होते हैं तो ना तो उनके काम में मन लगता है उनका, ना उनके किसी स्टडी में, ना ही उनके जॉब में। यहाँ पर एनर्जी सभी के लिए है फ्रेंड्स, ये मेल फीमेल सभी देख सकते हैं, generalreading है। और यहाँ पर जो साइन है वो जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, मिथुन राशि है, यहाँ पर तुला राशि है और कुंभ राशि है, मीन राशि भी है, कन्या भी है और एरीज मेष राशि भी है। कुछ व्यूअर्स ने यहाँ कहा था हमसे कि मैम आप हिंदी में राशियों को डिस्क्राइब करा करिए, तो फ्रेंड्स मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पर फायर साइन और वाटर साइन ज़्यादा है। आपके पर्सन आपके बारे में ये सोच रहे हैं कि उनका ये फैसला सही था या गलत था आपसे मूव ऑन करने का, या तो उन्होंने आपसे मूव ऑन किया है या फिर आपसे बातचीत बंद कर दी है या कर भी रहे हैं तो बहुत कम बात हो रही है, सिर्फ हाँ ना, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, इसके अलावा कोई भी बात नहीं हो रही है आप लोगों की। तो वो सब उन्होंने सिर्फ अपने फाइनेंसेस पे ध्यान देने की वजह से किया था, अपने आप को पूरी तरह से अपने कैरियर में लगा दिया, दिल दिमाग और आत्मा सब कुछ उन्होंने अपने कैरियर में, अपनी जॉब में, अपने फाइनेंसेस में लगा दी, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि अपने आप को स्टेबल कर सकें। क्योंकि कहते हैं कि व्यक्ति अपना नाम कमाने के लिए सब कुछ करता है, तो आपके पर्सन ने थोड़ा-सा प्यार की एनर्जी को किनारे किया और अपने आप को स्ट्रॉन्ग दिखाने के लिए, अपनी एक पहचान को बनाने के लिए उन्होंने जो आपसे दूरियाँ अपनाई थीं, उन दूरियों के बाद भी वो कुछ ख़ास नहीं कर पाए हैं। तो अब ये, अब वो ये सोच रहे हैं कि इससे बेटर तो ये था कि वो आपसे मूव ऑन नहीं करते, वो आपको इस तरीके से बिना बताए छोड़कर नहीं जाते, क्योंकि उनकी जो स्थिति है आजकल वो यही है कि माया मिली ना राम, ना तो वो आपके साथ प्रॉपर रह पाए और ना ही फाइनेंसेस में उनका लक चमक पाया, ना ही उन्होंने फाइनेंशियली कोई ग्रोथ कर पाई है।
और इस वजह से वो हर्मिट मोड में हैं, ना वो किसी से बात कर रहे हैं, ना किसी से कोई आर्ग्यूमेंट है, ना किसी से कोई झगड़ा है। वो अपना एनालाइज कर रहे हैं, अपने आप को ही स्वमूल्यांकन कर रहे हैं कि मैंने कहाँ कहाँ क्या क्या गलतियाँ की हैं और किन गलतियों की मुझे क्या सज़ा मिली है, क्या मेरा, मेरी जिसे मैं सबसे ज़्यादा चाहता था या जिसे मैं सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ, उससे मूव ऑन करना, उसको छोड़ना, बिना बताए उसको अंधेरे में छोड़ देना, क्या मेरे लिए ठीक था? ये सब चीज़ों का वो इंट्रोस्पेक्शन कर रहे हैं, अपने आप से सवाल जवाब कर रहे हैं, अपने आप के बारे में, अपने आप से ही सही गलत का निर्णय पूछ रहे हैं। उनको अब ये एहसास हो रहा है कि उन्होंने जो किया वो एक बचकानी हरकत थी, उन्होंने जो किया वो एक बचपना था। वो चाहते तो आपको सारी चीज़ें बताकर, समझाकर, आपका सपोर्ट लेकर भी ये सब कर सकते थे, लेकिन उन्होंने कहीं ना कहीं आपको गलत समझा और ये गलती उन्होंने अपने पास्ट की वजह से की, क्योंकि उनको पास्ट में जितनी भी फीमेल पर्सन मिली थी वो सब की सब धोखेबाज थी, या फिर यूँ कहें कि सब की सब फ्रेंड विथ बेनिफिट थी। उनको बस अपने खाने पीने से, खर्चे से, मौज मस्ती से मतलब था। और यही सोच आपके पार्टनर ने आपके लिए भी अपनाई थी। वो यही सोचते थे कि आप भी शायद उन लोगों की तरह से ही हो जो उनकी लाइफ में आती हैं और एंजॉय करने के बाद चली जाती हैं। ऐसी उनकी थिंकिंग बनी हुई थी आपके लिए भी। लेकिन जैसे जैसे ये टाइम स्पेंड हुआ, जैसे जैसे वक्त गुजरा, आपने उनको मुसीबत में भी साथ नहीं छोड़ा, आपने उनको खुशियों में भी साथ नहीं छोड़ा। तो अब कहीं ना कहीं वो ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि ये पर्सन सबसे अलग है, स्पेशल है और ये बाकियों की तरह से नहीं है। या फिर आपकी जो फीमेल पार्टनर है वो ये सोचती हैं कि जैसे उनकी लाइफ में कुछ मेल पार्टनर ऐसे आए थे जो उनसे फाइनेंशियली हेल्प लेकर चले गए, तो वो इस चीज़ के लिए भी शायद आपको सोच रही हूँ, आपको जज कर रही हूँ कि क्या आप वैसे ही पार्टनर हो जैसे कि पास्ट में उनको मनी माइंडेड मिले थे जो सिर्फ़ और सिर्फ पैसे के लिए उनसे फ्रेंडशिप कर रहे थे। तो ये बात भी वो आपकी पर्सन सोच रही हैं। एनर्जी वाइस वर्सा हो सकती है फ्रेंड्स, अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। और ये सभी राशियों के लिए है, बेशक कुछ राशियाँ यहाँ नहीं हो, लेकिन सभी राशियाँ यहाँ पर मौजूद रहती हैं क्योंकि ये एक generalreading है। और फ्रेंड्स देखिए, आप लोगों का रिकन्सिलिएशन होगा। यहाँ पर देखिए, ये मेल और फीमेल दोनों की एक डांस करती हुई आकृति बनी है। I hope आपको नज़र आ रही हो। तो आप लोगों का रिकन्सिलिएशन होगा, लेकिन उसके लिए यूनिवर्स ये चाहती है कि आपके पर्सन अच्छे से समझ लें कि आपका रिलेशनशिप कैसा है उनके साथ। कुछ व्यूअर्स के लिए यहाँ पर ये मैसेज आ रहा है कि उनके पर्सन उनको ट्वीटी बोलते हैं। ट्वीटी, I don't know कि ये ट्वीटी कौन किसको बोलता है, लेकिन वो जो येलो सी छोटी सी होती है बर्ड, उसको ट्वीटी कहते हैं। तो ये आपके पर्सन हो सकता है कि आपको ऐसे ही मासूम समझते हों या उन्होंने आपको कभी बोला हो माई ट्वीटी या स्वीटी, ऐसा कुछ। तो वो आपको बहुत मिस कर रहे हैं, आपके साथ किए हुए सारे वाक़यात, सारी घटनाएँ मिस करते हैं और वो अपने आप में इस चीज़ के लिए बहुत दुखी हैं। वो ये सोच रहे हैं कि आपको इसके बदले जितना भी प्यार किया जाए, जितना भी स्नेह दुलार दिया जाए, वो कम होगा, क्योंकि उनकी गलत सोच के चलते उन्होंने अपने आप को आपसे दूर किया। और कुछ व्यूअर्स के लिए यहाँ पर ये भी मैसेज है कि ये हो सकता है कि आपके पर्सन ने ये समझा हो कि आप उनके साथ सिर्फ ऐसी फ्रेंडशिप रखना चाहती हो जो सिर्फ मौज मस्ती वाली हो, टाइम पास हो। तो ये सोचकर भी आपके पर्सन आपसे थोड़ा सा दूरी बनाए हुए हैं। लेकिन जैसे ही उनको इस चीज़ का एहसास होगा कि ये रियल रिलेशनशिप है, ट्रू है, सोलमेट वाला है, डीप सोलमेट वाला है, तो वो खुद से रियलाइज़ करेंगे और आपके पास अपनी अपॉलोजी ज़रूर से भेजेंगे। वो अभी थोड़ा सा सोच विचार में है कि क्या आपसे माफ़ी मांगें, क्या आपको अप्रोच करने की कोशिश करें, क्या आप तक पहुँचें, क्या आपको सारी बातें बताई जाएं। ये सोच सोच कर वो थोड़ा सा दुखी हैं, या फिर यूँ कहें कि वो सोचते हैं कि अगर उन्होंने आपको कॉल किया, टेक्स्ट किया, मैसेज किया तो आप उनको बहुत गालियाँ दोगी, आप बहुत चिल्लाओगी, आप उनके ऊपर पास्ट के जितने भी आरोप प्रत्यारोप हैं वो सारे के सारे लगा दोगी। तो इस वजह से उनको बड़ा डर है, डरते हैं और इस वजह से, डर की वजह से आपको मैसेज या कॉल नहीं कर पा रहे हैं। बेशक वो आपको ताड़ते रहते हैं, आपके सोशल मीडिया अकाउंट से आपको देखते हों या कुछ व्यूअर्स को उनके पर्सन ने हैक भी किया हो सोशल मीडिया पर, तो ज़रूर से सावधान रहिएगा, क्योंकि आपके पर्सन अभी हर्मिट मोड में हैं, उनको आपकी याद रह रह कर सता रही है, नॉस्टैल्जिया में है वो अभी। तो उनको बीती यादें, बीते लम्हे बहुत परेशान कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी रीडिंग कि आपके पर्सन अभी आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। आपके पर्सन आपके लिए बहुत कुछ सोच रहे हैं, आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं। अब हम चेक करेंगे कि आपके पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, वो आपको क्या बोलना चाहते हैं, उनके चैनल मैसेजेस क्या हैं। प्लीज़ यूनिवर्स मुझे गाइड करें कि हमारे व्यूअर्स के पर्सन के चैनल मैसेजेस क्या हैं। Thank you, thank you God, thank you angels, thank you universe, thank you. आपके पर्सन का जो सबसे पहला मैसेज है डियर फ्रेंड्स, वो है क्या मुझे माफ़ करोगी? आपसे पूछ रहे हैं कि क्या आप उनको माफ़ करोगी? अगला है थोड़ा थोड़ा ईगो हम दोनों में है, sending you a piece of my heart. जो यहाँ पर ये मैसेज है इसमें लिखा हुआ है sending you a piece of my heart, और आपसे कह रहे हैं कि थोड़ा थोड़ा सा ईगो आप दोनों में ही है। अगला है मैं हमारे फ्यूचर के लिए वर्क कर रहा हूँ, तो वो आपके और अपने दोनों के फ्यूचर के लिए हार्ड वर्क कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। I am blessed to have met you. आपसे कह रहे हैं कि वो बहुत ब्लेस्ड फील करते हैं कि लाइफ में गॉड ने, डिवाइन ने, ईश्वर ने उनको आपसे मिलाया है। मैं हर सुख दुख में तुम्हारे साथ हूँ, तो आपसे कह रहे हैं कि वो हर सुख और दुख में आपके साथ हैं। I need you, आपसे कह रहे हैं कि वो आपको चाहते हैं, तो आप दोनों में बहुत प्यार है, बहुत आप लॉयल हैं एक दूसरे के लिए, बहुत ट्रस्टवर्दी हैं। और कुछ व्यूअर्स के लिए मुझे ये फील हो रहा है कि बहुत जल्द कोई मैसेज आने वाला है, टेक्स्ट मैसेज आने वाला है, वो आपको या तो कॉल करने वाले हैं या फिर ईमेल या व्हाट्सअप या इंस्टा पे कहीं ना कहीं कुछ मैसेज सेंड करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स ये थी रीडिंग। I hope कि आपको रीडिंग अच्छी लगी हो, पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आए तो लाइक करिएगा वीडियो को, और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को। अपना कीमती समय देने के लिए thank you so much, thank you so much for watching.